हेलो दोस्तों, वेलकम बेक टू आउर चैनल और आज मैं आपके लिए लेके आए हूँ एक और रिव्यू तो आज दोस्तों मैं TDS मीटर का रिव्यू करने वाला हूँ एप्टेक डीस का TDS मीटर है जिसको मैंने अमिजोन से मंगवाया है और इसका हम डिटेल में रिव्यू करेंगे बताएंगे देखेंगे कि इस पेमर्पी 399 है लेकिन ये कितने का मिला और जो है इसके क्या फीचर्स है वो सब इस वीडियो में हम देखने वाले हैं तो चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू कर लेते हैं और दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे तो दोस्तों देखिए ये जो है में जोन से मंगवाया था मैंने इसको मैंने निकाल लिया है डब्बे में से कुछ इस तरह की पैकिंग में अंदर एक और छो सब्सक्राइब के अंदर दब्बे तीन डब्बे हो गए और इसकी यूजर मैनुल भी है वह मैं आपको दिखाता हूं यूजर मैनुल है इसके अंदर वह मैं भी आपको निकाल के दिखाऊंगा तो यह देखिए डिजिटल वाटर टीडियेस मीटर है यह कुछ इस तरह का और मैं आपको टीडियेस भी चेक करके दिखाऊंगा पानी का यह देखिए जीरो से ट्रिपल ना क्वाइट 99999 तक पी का जो टीडिये से चेक कर लेता है और इसके अंदर टेंपरेचर भी आप चेक कर सकते हैं अटोमेटिक शेट डाउन होता है होल्ड का फंक्शन है होल्ड अगर कि आप उसे देख सकते हैं एक हजार घंटे की इसकी बैटरी है ठीक है ओमलब एक्कुरेशी भी ठीक है इसकी यह देखे इसके कुछ फिचर से चलिए अब इसको खोल लेते हैं और के अंदर से कैसा है तो यह देखिए कुछ इस तरह का यह टीडियेस मीटर है आप देख सकते हैं होल्ड टैंपरेचर ओन उफ तीन बटन है यहाँ पर इसे आप लगा सकते हैं उस तरह का केस है और यह है इ पानिकी जो हम पीते हैं वह उसका टीडियेस प 20 से तक होना चाहिए तो बहुत कैसा भी पानिए पीते रहते हैं इसलिए हमको एक पानिकीडियेस मीटर घर में रखनाँ चाहिए ए ताकि हम पानिकी चैक कर सक Floren कैसा है अगर आरोभी लगा होता है घर मे तो आरोभी जो है व तो मैं आपको इससे चेक करके दिखाऊँगा टैप वाटर और आरो वाटर का TDS में क्या डिफ्रेंस है तो नॉर्मली पचास से डेड़ सो या लगबग 200 मैक्सिमम उससे ज़्यादा TDS नहीं होना चाहिए पीने का पानी का और 500 के उपर TDS तो पोटेबल होता ही नहीं है उसक यह देजिए दोस्तों एप्टेक डीजिस की ब्रेंडिंग है यहाँ पर TDS मीटर है अगर मैं इसको ओन ओफ का बटन है टेम का है होल्ड का है यह एक्चुली कैमरा में अच्छे से देखने पा रहा है बलर हो रहा है लेकिन मैं आपको बता दे रहा हूँ और अगर आप इस इस वीडियो को मैं जैन में और दिल्लियों बना रहा हूँ तो आप देख सकते हैं और उसके बाद आप इसको हटा देंगे टेमप्रेचर से तो यह हट जाएगा इसको ठीक है और अब चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि इससे आप TDS कैसे चेक कर सकते हैं तो दोस्तों च इस तरह से डिप करेंगे तो TDS करने लगेगा और आप इसे होल्ड दबा देंगे तो फिर यह होल्ड कर लेगा उस TDS की वेल्यू को यह देखिए तो टैप वाटर का जो TDS है दोस्तों 450 आ रहा है आप देख सकते हैं 450 है टैप वाटर का TDS है ना अब होल्ड पे से इसको हट होल्ड करना है इसको होल्ड करेंगे तो यह रीडिंग को वैसे ही रखेगा देख सकते हैं इसका TDS आपका 110 आ रहा है तो आपने देखा डिफ्रेंस टैप वाटर का और आरो वाटर का डिफ्रेंस यानि आपका 50-500 होना चाहिए तो आप इसको रेगुलर अपने आरो वाटर को भी चेक करते हैं बड़े काम की चीज है दोस्तों चोटी सी चीज है और कोई बहुत ज्यादा कोश्टली नहीं है इसका बाइंग लिंक में आपको डेस्क्रिप्शन में दे दूआ ओनली 199 में मुझे मिला है अमेजोन से और डील वील चलती रहती है तो आपको 5-10 रुप कर दें अपना यूज करने के बाद और उसके बाद राम से इसको हिला के और आप इसको दुबारा रख लें तो बहुत ही अच्छी चीज है दोस्तों छोटा सा है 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 आप चाहिए तो अपने ट्रेवल के लिए भी इसको यूज कर सकते हैं कि आप कहीं बाहर घूमने वगर हो तो इसलिए टीडेस मीटर आप जरूर परचेश कर सकते हैं अपने घर के लिए और चोटा से इंवेस्टमेंट है कोई जादा नहीं है आरो का भी हम पता चलता रहता है कि सही पानी दे रहा है कि नहीं दे रहा है कोई दिक्कत होती है तो उसका टीडेस बढ़ जाएगा डिग्री सैसियस में ही बताता है और टीडेस तो आपने देखी लिया है आप इससे किसी भी तरह के लिक्विड का टीडेस चेक कर सकते हैं लेकिन नॉर्मली तो हम लोग पानी का ही चेक करते हैं तो दोस्तों यह था मेरा इसका डिटेल डिव्यू अगर आपको पसंद आया झाल